देखे जो अभी तक हमने पड़ा एक बार रवाइस कर रहा है तो बजट की प्रोसेस क्या होती है बिल जो है वो होता है हाउस के अंदर फिर एक जनरल डिसकेशन होता है फिर डिमांड ऑफ ग्रांड जो है उस पर वोटिंग होती है यानि कि अनुद्रान की मांग जो होती है वोटिंग होती है और ये दिमांड ऑफ ग्रांट्स होता है वो श्रफ लोगसमा में ही आएगा जैनकि ये डिमांड ऊढ़ेगी सिर्फ और सिर्फ लोगसमा में उसके बाद हमें देखने का मिलता है कि अप्रोप्रीयेशन बिल जो है वो पास होता है अब ये एलपोई जाiska वो पैसा बस यहां पर पास किया जाएगा निकालने के रिए और बिलकुल money bill की तरह ही ये पास होता है। उसके पाद रस्ता मिल जाता है, clear finance फिनेंस पैसा फैसा फड़र निकालने के लिए हैं। तो ये चोड़ी सी चीज़ है कुछ facts के बारे में मैं आपको अधायता हूं budget से related पहला budget East India Company लेकर आई थी 6 April 1860 को और independent India या फिर union budget जो अब हमारा देश अजाद हुआ था उस समय पहली पहला हमारा budget आया था जो 26 November 1947 को आया था और हमारे पहले finance minister के तोरह प्रस्तुत किया गया यानि कि पहले finance minister जिहोंने budget प्रस्तुत किया उनका नाम था RK शन मुखम चेक भी पिर इसके लावा सबसे जादा अभी तक budget जो प्रस्तुत किया है वो मुरार्ची देशाई ने किया है 10 budget फिर 2 चिदंबरम जी ने किया है 9 budget फिर प्रणम मुखर जी ने किया है 8 budget फिर यश पूछ लेती है तो खुड़ा सा ज्यान दरखना एक फैक इंपॉर्टेंट है कि 1999 तक budget जो होता था वो शाम में पाच बजे आता था और इस practice को हमने खतम कर दिया था यह बेसिक ही अंग्रेजों की लिए वो इक प्रथा थी budget को शाम में प्रस्तुत करना थी फिर अरुन जै है वो मर्ज कर भी आ गया तो यह फैक्ट थोड़ी से important है तो आपको ध्यान में रखना है clear with everyone